बच्चों, जब हम भूमि संसाधन की बात करते हैं तो भूमि संसाधन में हमारा एक जो महत्वपूर्ण भाग होता है, हम ये कह सकते हैं कि जब भी हम भूमि संसाधन की बात कर रहे हैं तो हम मृदा के संदर्भ में बात कर रहे हैं या मृदा संसाधन की बात कर रहे हैं। मृदा संसाधन इसलिए कि मृदा किसे कहते हैं? भूमि का जो हमारे धरातल का जो ऊपरी आवरण है, ऊपरी आवरण कौन सा? जिस पर हम वनस्पतियां या किसी भी प्रकार की फसलें उगाते हैं, वो आपका क्या होता है? मृदा कहलाता है, या वो परत जो है वो उस धरातल की भूमि की सबसे ऊपरी परत जो है वो मृदा कहलाती है। क्या आपको पता है कि इस मृदा का निर्माण कैसे होता है? हमें पता है कि जब हम पृथ्वी का, इस पृथ्वी का निर्माण हुआ तो हमारी जो पृथ्वी थी वो पहले बहुत गर्म और तप्त थी। इसके बाद जैसे जैसे समय आगे बढ़ता गया, समय के साथ साथ इसमें शीतलता आ गई, उसकी अलग-अलग परतों का निर्माण हुआ है। तो हम क्या देखेंगे कि भाई ठंडी हुई, ठंडी होने के बाद इसमें वायुमंडल आया, वायुमंडल के बाद फिर अलग-अलग भू आकृतियों के माध्यम से जो नदियों का भी प्रवाह हुआ। तो जब वायुमंडल आया, हवाएं चली, हवाएं चलेंगी तो क्या करेंगी, धीरे-धीरे उस क्षेत्र में जो वनस्पति का आवरण है उस वनस्पति आवरण को वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर लेकर जाएंगी, आच्छादित करेंगी उसे। और दूसरा, जब नदी का प्रवाह हो रहा है तो नदियां भी क्या करती हैं, एक स्थान के जो अवसाद होते हैं या निक्षेप होते हैं उसे अपने साथ बहाकर दूसरे स्थान तक प्रवाहित कर कर ले जाती हैं। तो आ, सबसे पहले हम देखेंगे कि जो मृदा कैसे बनती है, मृदा का निर्माण कैसे होता है। तो आप इसको ऐसे समझिए, इसके मूल में आधार चट्टान होती है या मूल चट्टान होती है। जब चट्टानों में तापमान और दबाव के कारण टूट-फूट की प्रक्रिया होती है, वो छोटे-छोटे भाग में विभक्त हो जाते हैं, फिर महीन चूर्ण बनते हैं। इसके बाद फिर धीरे-धीरे इस खनिज या आधारी जो परत होती है, मूल परत जो होती है खनिजों की या चट्टानों की, उसमें हम देखेंगे कि अवसादों का जमाव होता जाता है धीरे-धीरे, परत दर परत, परत दर परत, और फिर एक समय के बाद जो है वो हम देखेंगे कि हमारे धरातल पर, हमारी भूमि पर हमें जो मृदा की परत नज़र आती है, उसके रंग भी अलग-अलग होंगी, उसकी उत्पादक क्षमता भी जो है वो अलग-अलग होगी, और फिर हमें जो अंतिम रूप में मृदा की वही परत जो है वो नज़र आती है।
आपको पता ही होगा कि मृदा जो संसाधन है ये नवीकरणीय योग्य संसाधन है, नवीकरणीय संसाधन कहा जाता है मृदा संसाधन को। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि मृदा की जो कुछ सेंटीमीटर मोटी परत या गहरी परत जो है उसको बनने में लाखों वर्ष जो हैं लग जाते हैं। अब आइए हम बात करते हैं कि इस मृदा बनने की प्रक्रिया में क्या-क्या प्रमुख बातें होती हैं। तो मृदा बनने की प्रक्रिया में उस स्थान का जो उच्चावच है, मतलब वहाँ की जो टोपोग्राफी है, उस टोपोग्राफी के साथ साथ हम देखेंगे वहाँ का, वहाँ की जो आधारी शैल है, मूल शैल या मूल जो चट्टान है, उसका एक अहम रोल होता है। और इसके साथ ही साथ जनक शैल का रोल तो होता ही है, और वहाँ जो जलवायु पाई जा रही है, जलवायु के साथ वहाँ पर वनस्पति आवरण कैसा है और अन्य जो जैव पदार्थ हैं, इन सब के साथ ही साथ समय जो है ये एक मुख्य कारक होता है जो किसी स्थान पर मृदा का निर्माण हो रहा है। तो ये सारे तत्व जो हैं वो किस किसी स्थान के मृदा के निर्माण में जो है अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं और इन सभी के आधार पर ही हम देखेंगे कि किसी स्थान की मृदा जो है वो किस प्रकार की होती है। इस, इसी आधार पर इसके प्रकार भी अलग-अलग होते हैं कि रंग में अंतर है, समय में अंतर है और साथ ही साथ उसके उपजाऊपन में जो है वो अंतर मिलता है और उसमें किस-किस प्रकार के खनिज की उपस्थिति है। इस आधार पर हम मृदा का वर्गीकरण आगे चलकर करेंगे और उस पर एक विस्तृत चर्चा भी करेंगे। पहले हम ये देख लेते हैं कि मृदा निर्माण की जो प्रक्रिया है वो कैसे होती है और उसमें मुख्य रूप से कितनी परतें मिलती हैं। तो मृदा निर्माण की प्रक्रिया के दौरान हम देखेंगे कि मुख्य रूप से तीन परत जो है वो इसमें हमें देखने को मिलती है। पहला है जैविक परत, दूसरा है खनिज परत और तीसरा है आधार परत। आपको यहाँ पर सामने एक मृदा परिच्छेद परिच्छेदिका भी दिखाई दे रही होगी और इस परिच्छेदिका के माध्यम से हम समझेंगे, ये आप देखकर बहुत अच्छे से इसे पता लगा सकते हैं कि पहले कौन सी परत होती है। जैसे हमने बात की थी कि एक मूल चट्टान होता है, उस मूल चट्टान में पहले टूट-फूट की प्रक्रिया होती है, फिर धीरे-धीरे हम आगे देखेंगे कि अवसादों का जमाव होता है, वनस्पति आवरण के जो अवशेष हैं वो उसमें मिलते जाते हैं, जो जीव जंतु वहाँ पर मिल रहे हैं वो मरकर भी लास्ट में क्या होते हैं, वहाँ पर की मृदा में मिल जाते हैं। तो सबसे ऊपरी परत जो है जो हम अपने धरातल में देखते हैं, जिसे हम जैविक परत कहते हैं। तो आइए हम तीनों परतों पर बात करते हैं। पहला होता है जैविक परत। इस जैविक परत में हम देखेंगे, आप इस परिच्छेदिका में देख पा रहे होंगे, जैविक परत जो है वो मृदा परिच्छेदिका की सॉइल प्रोफ़ाइल की सबसे ऊपरी परत होती है। मतलब हम जो भी वनस्पतियाँ या पेड़ पौधे जो उगाते हैं वो सभी हम इस जैविक परत पर ही उगाते हैं। ये जैविक परत जो होती है इसे हम ह्यूमस परत भी कहते हैं, क्योंकि इसी परत में ह्यूमस की मात्रा भी आ, मतलब जो वनस्पति अवशेष हैं या आ, विभिन्न प्रकार के अलग-अलग जो जीव जंतुओं के आ, मृत हो जाने के बाद उनके जो अवशेष हैं वो मृदा की इसी परत में मिल जाते हैं। उसके बाद हम देखेंगे कि जो ये जैविक परत है इसकी मोटाई भी आपको अलग-अलग जगह पर अलग-अलग मिलेगी। तो हमने देखा कि चूंकि मृदा के इसी परत पर इसी भाग में जो है वो ह्यूमस की मात्रा जो है वो बहुत अधिक देखने को मिलती है, इसीलिए जैविक पदार्थों की अधिकता के कारण इस परत को जैविक परत भी कहा जाता है। हाँ, इसकी मोटाई भी जो है वो आपको अलग-अलग मिलती है, अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग मिलेगी। जैसे कि आ, कहीं पर जो नदी घाटी वाला क्षेत्र है तो नदी घाटी के क्षेत्र में आ, इस परत की मोटाई जो है वो अधिक देखने को मिलती है और जैसे जैसे हम घाटी क्षेत्र से दूर जाते जाएंगे तो वहाँ पर इसकी परत जो है वो क्रमशः पतली होती जाती है। चूँकि हमने बात की कि जैविक परत पर ही हम कृषि कार्य करते हैं या अलग-अलग प्रकार की जो वनस्पतियां हैं ये उगती हैं इस पर, इसलिए मृदा की ये जो परत है जैविक परत वो बहुत महत्वपूर्ण हो जाती है हमारे लिए। और इसी कारण हम, हम देखेंगे कि इस महत्वपूर्ण परत पर जो भी प्रभाव होगा, जैसे कि अपरदन जो होता है, मृदा अपरदन अभी वर्तमान में एक प्रमुख समस्या है, इस मृदा अपरदन का प्रभाव भी सबसे पहले इस जैविक परत पर ही पड़ता है। और इसके साथ ही साथ फसलों में जो कीटनाशकों का या अलग-अलग प्रकार के उर्वरकों का प्रयोग किया जाता है, इन सभी का प्रभाव भी मृदा की इसी परत पर देखने को मिलता है। और चाहे फिर हम कहें कि कचरों के निस्तारण की बात हो, चाहे वो घरेलू कचरा हो या औद्योगिक अपशिष्ट हो, इन सब के निस्तारण का प्रभाव भी मृदा की इसी जैविक परत पर ही सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है। अब हम इसके नीचे आ जाते हैं, ये तो सबसे ऊपरी परत हुई मृदा की, जिसे हमने जैविक परत कहा। अब इसके ठीक नीचे आते हैं तो वो होती है खनिज परत। यहाँ पर सामने आप प्रोफाइल में देख भी पा रहे होंगे, ये मध्य की परत होती है। बी से हमने इसे डिनोट किया है और ये बी परत जो है वो खनिज परत को बता रही है। अब खनिज परत को हम देखते हैं कि ये आधारी शैल की जो परत होती है और जैविक परत जो होती है, इन दोनों के मध्य की परत होती है, मतलब मध्यवर्ती परत आपकी खनिज परत हुई। इसमें जैविक परत में हमने देखा था कि जो जैविक पदार्थ ह्यूमस की मात्रा है वो बहुत ज़्यादा मिलती है, लेकिन हम जैसे ही उसके नीचे आ गए तो इसमें जीवांश की मात्रा मृदा की इस परत में बहुत कम देखने को मिलती है। और इसके साथ ही हम देखेंगे जैविक परत की तुलना में यहाँ पर जो मिट्टी के कण हैं उनकी मोटाई भी अधिक होती है। हाँ, अब यहाँ पर हम देखेंगे कि मृदा की इस परत में उन्हीं वृक्षों की या उन्हीं वनस्पतियों की जड़ें पहुँच पाती हैं जिनकी जड़ें मिट्टी में बहुत गहराई तक प्रवेश करती हैं। जैसे बताने की ज़रूरत तो नहीं है, आपको पता ही होगा। आ, हम बात कर लें चाहे आम के पेड़ की या पीपल हो गया, बरगद हो गया, इमली या कदम का पेड़ है, कटहल से भी आप बहुत अच्छे से परिचित होंगे। ये ऐसे वृक्ष हैं जो ऊपर धरातल के ऊपर भी विशालकाय होते हैं और इनकी जड़ें जो हैं वो धरातल के नीचे भी बहुत गहराई तक प्रवेश करती हैं। तो इस प्रकार के वृक्ष की जो जड़ें हैं, जिनकी जड़ें बहुत गहराई तक प्रवेश करती हैं, उन्हीं वृक्षों की जड़ें जो हैं वो खनिज परत तक पहुंच पाती हैं। अब इसके ठीक नीचे हम बात करते हैं आधार परत की। आधार परत जो है ये सबसे निचली परत होती है और हम इसमें कह सकते हैं, इसे हमने आर से डिनोट किया है और आप देख पा रहे होंगे कि जो तीन परतें हैं उसमें सबसे अंतिम परत या सबसे निचली परत जो है वो आधार परत होती है। और अभी थोड़ी देर पहले हमने बात ही की थी कि मृदा के निर्माण में किसी न किसी जो एक आधारित चट्टान या मूल चट्टान होती है उसका एक अहम रोल होता है। मूल में वही होती है क्योंकि वो मूल चट्टान या जो हम कह सकते हैं कि आधार चट्टान जिसके विखंडन से पहले उसमें टूट-फूट होती है तापमान और दबाव के कारण। आप देख पाते होंगे जैसे हम एक इलास्टिक को बार-बार खींचेंगे फिर छोड़ देंगे, खींचेंगे फिर छोड़ देंगे, या रबड़ को हम उसी भांति खींचते हैं फिर छोड़ देते हैं। तो पहले जो उसका संगठन था, पहले जो उसकी बनावट थी, यदि हम उसमें ये प्रोसेस बार-बार करते हैं कि खींचते हैं और फिर से पुनः उसे उसी स्थिति में छोड़ देते हैं, तो एक समय के बाद आप देखेंगे कि वो ढीली पड़ जाती है। ठीक उसी प्रकार चट्टानों के साथ भी होता है। धरातल में जो चट्टानें उपस्थित हैं, दिन के समय उसमें सूर्य का प्रकाश पड़ता है, दिन के समय सूर्य का प्रकाश पड़ने से चट्टानों में फैलाव होता है और उसके बाद रात में जब सूर्य का प्रकाश नहीं मिलता, मौसम ठंडा हो जाता है तो वो फिर से सिकुड़ जाती हैं। हमको मालूम है कि तापमान अधिक होने से या कोई गर्म वस्तु फैलती है और ठंडी चीज़ जो है वो उसमें सिकुड़ने की प्रक्रिया होती है। तो ठीक यही प्रोसेस जो है वो धरातल में जो उपस्थित चट्टानें हैं उनमें होता है कि वो सूर्य का, सूर्य के प्रकाश में वो फैलती हैं और फिर से रात के समय सिकुड़ती हैं। तो बार-बार तापमान के फैलने, तापमान के अधिक और कम होने से इसमें जो फैलने और सिकुड़ने की प्रक्रिया होती है, इससे चट्टानों का जो संगठन है, उनकी जो बनावट है वो क्या हो जाती है, ढीली पड़ जाती है। और एक समय के बाद फिर या जलयोजन की प्रक्रिया हो रही है। और ऐसे ही चाहे हम भौतिक प्रक्रिया की बात करें या रासायनिक प्रक्रिया की, इन सब प्रक्रियाओं के माध्यम से वो चट्टानें जो हैं वो ढीली पड़ जाती हैं और उनमें टूट-फूट की प्रक्रिया होती है। तो बिल्कुल जो हम आधार चट्टान की बात कर रहे हैं, ये इसी प्रोसेस के कारण जो है टूटती फूटती हैं और छोटे-छोटे भागों में विखंडित हो जाती हैं। और फिर चाहे वो जल के द्वारा, वायु के द्वारा, हिम नदियों के द्वारा अलग-अलग प्रकार के पदार्थ या खनिज लवण जो है वो इसमें जमा किए जाते हैं। फिर वनस्पतियों के अवशेष, जीव जंतुओं के अवशेष इसमें मिलते हैं और हमको मूल रूप में हमारे धरातल के ठीक ऊपर जो जैविक परत है वो नज़र आती है। तो ये हो गई मृदा परिच्छेदिका। अब हम मृदा के अलग-अलग प्रकार, मिट्टियों के प्रकार पर बात करते हैं। तो भारत में प्रमुख रूप से हम बात करें तो छह प्रकार की मिट्टियाँ मिलती हैं। पहला हम देखते हैं जलोढ़ मिट्टी है, फिर लाल पीली मिट्टी, काली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, मरुस्थली मिट्टी और पीट और दलदली मिट्टी। ये जो है प्रमुख रूप से भारत में हमें मृदा का वर्गीकरण देखने को मिलता है। तो बच्चों, यदि मैं एक, एक बारगी यदि हम इस मानचित्र पर नज़र डालें तो हम देखेंगे कि जब हम पर्वतीय मिट्टी की बात करें हैं तो नेचुरली है कि वो आपके पर्वतीय क्षेत्र में देखने को मिलेगी। और अब भारत का पर्वतीय हिस्सा कौन सा है? उत्तर का पूरा हिमालयी क्षेत्र। इसके बाद हम नीचे नीचे या पूर्वी हिस्से की तरफ आ जाते हैं, क्रमशः पूर्व की तरफ बढ़ते हैं तो हम देखेंगे सिक्किम और इसके साथ ही अरुणाचल का कुछ हिस्सा आ जाता है जहाँ पर आपको पर्वतीय मिट्टी मिलेगी। अब हम जलोढ़ मिट्टी की बात करेंगे तो जलोढ़ मिट्टी जो है ये हम काप मिट्टी भी कहते हैं, ये आपके पूरे उत्तर के विशाल मैदान में इसका विस्तार है। फिर जब हम दक्कन के पठार को देखेंगे तो दक्कन के पठार में आपकी काली मृदा मिलेगी और जलोढ़ मृदा और काली मृदा के बीच में लाल पीली मृदा का विस्तार है। और इसके साथ ही हम देखें राजस्थान का जो मरुस्थली हिस्सा है या कच्छ करण वाला हिस्सा है गुजरात का, तो यहाँ पर हम देखेंगे कि आपको मरुस्थलीय मृदा का विस्तार देखने को मिलेगा। और इसके साथ ही आ, हम चले जाएं पश्चिमी तटीय क्षेत्र के कुछ भाग की तरफ तो हमको प्रमुख रूप से यहाँ पर लेटेराइट मृदा जो है वो देखने को मिलेगी। तो आइए हम आ, सभी मिट्टियों के प्रकार पर एक एक करके चर्चा करते हैं। तो पहले हम बात करते हैं जलोढ़ मृदा पर। जलोढ़ मृदा जो होती है वो हम देखें कि प्रमुख रूप से जो नदियाँ अवसाद बहाकर लाई हुई होती हैं उनके द्वारा इस मृदा का निर्माण होता है। तो हम बात करें भारत में तो भारत का जो एक महत्वपूर्ण हिस्सा है या पूरे क्षेत्रफल जहाँ भी मृदा का विस्तार है, पूरे क्षेत्रफल मृदा के विस्तार वाला, उसमें सर्वाधिक जो क्षेत्र है वो जलोढ़ मृदा का मिलता है। लगभग भारत के 40 प्रतिशत हिस्से में जो है जलोढ़ मृदा का विस्तार हमें देखने को मिलता है। अब ये कहाँ कहाँ पर है तो हम हमने बात की ना उत्तर के विशाल मैदान, जो उत्तर भारत की जो नदियाँ हैं प्रमुख अपवाह तंत्र वाली, चाहे हम सिंधु, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का जो अपवाह तंत्र है, तो इन नदियों और इन इनकी सहायक नदियों के द्वारा लाए गए जो अवसाद हैं या निक्षेप हैं उसके द्वारा ही इस क्षेत्र में जो है वो जलोढ़ मृदा का निर्माण हुआ है। और हम देखें ये जो उत्तरी मैदान है इसके साथ ही साथ एक सकरी पट्टी के रूप में ये राजस्थान और गुजरात तक भी फैल गई है जलोढ़ मृदा। उत्तर भारत के विशाल मैदान के साथ ही यदि हम आ जाएं पूर्वी हिस्से की तरफ, पूर्वी तटीय मैदान की हम बात करें तो पूर्वी तटीय मैदान में चाहे वो महानदी है, गोदावरी है, कृष्णा है और कावेरी, इनके डेल्टाई हिस्से में भी हमें जलोढ़ मृदा का फैलाव जो है वो देखने को मिलता है। और इसके साथ ही साथ केरल के तटीय क्षेत्र में भी जलोढ़ मृदा जो है वो विस्तृत होती है। अब हम ये देखते हैं कि जो नर्मदा, कृष्णा, कावेरी और गोदावरी नदियों के जो डेल्टाई क्षेत्र में है, जहाँ पर ये नदियाँ मिलती हैं तो उसे डेल्टाई जलोढ़ के नाम से जाना जाता है वहाँ पर। और केरल के तटीय हिस्से में जहाँ पर ये मृदा मिलती है उसे तटीय जलोढ़ कहकर वहाँ पर पुकारा जाता है या इस नाम से उसे जाना जाता है। अब हम देखें ये इस मृदा में जो है वो बहुत ही बारीक कण हमको देखने को मिलते हैं, कणों की बनावट बहुत छोटी होती है। इसमें क्या-क्या चीज़ें मिलती हैं तो रेत, सिल्ट और मृत्तिका, इसका जो अनुपात है वो अलग-अलग जगह पर अलग-अलग देखने को मिलता है। या इस मृदा में ही रेत और सिल्ट और मृत्तिका प्रमुख रूप से ये तीनों जो हैं प्रमुखता से मिलती हैं। अब इसके बाद हम बात करें कि इस मृदा में पोटाश है, फास्फोरस और चूना, इन तीनों पदार्थों की प्रचुरता देखने को मिलती है, बहुत अधिक मात्रा में ये इस मृदा में मिलते हैं।
कणों के आकार के आधार पर जो इस मृदा का वर्गीकरण तो किया ही जाता है लेकिन इस मृदा की पहचान के लिए आयु के आधार पर भी इसका वर्गीकरण किया गया है। आयु के आधार पर मतलब ऐसे क्षेत्र जहाँ पर नदियों का नदियों के बाढ़ का जो पानी है वो प्रतिवर्ष नहीं पहुँच पाता, हर साल नई मृदा जो है वो नदियों के द्वारा लाकर जमा नहीं की जाती और साथ जमा नहीं किए जाते, वो पुरातन जलोढ़ वाले क्षेत्र कहलाते हैं जिसे हम बांगर कहते हैं। और ऐसे क्षेत्र जहाँ पर नदियों के बाढ़ का पानी हर वर्ष पहुँचता है या नदियों के द्वारा प्रत्येक वर्ष वहाँ पर नए अवसाद जो हैं वो जमा किए जाते हैं, तो उसे हम नवीनतम जलोढ़ या खादर भूमि के नाम से भी जानते हैं। तो बच्चों, ये दो टर्म्स जो हैं वो आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। ये आपके ऑब्जेक्टिव प्रश्न के हिसाब से या एक नंबर के प्रश्न के हिसाब से भी एक अच्छा क्वेश्चन बनता है कि बांगर क्या है या खादर क्या है। अब इसी में ही हमको द्वार, जैसे आपका हरिद्वार हो गया या दून घाटी वाले क्षेत्र देहरादून हो गया या चो, ये जो स्थलाकृतियां हैं ये आपको इस जलोढ़ मृदा वाले क्षेत्र में ही देखने को मिलती हैं। इसके साथ ही इसकी एक और विशेषता हम देखेंगे कि इस क्षेत्र में गहन कृषि की जाती है। चूँकि ये पूरे उत्तर भारत के विशाल मैदान में विस्तृत है, जहां सघन जनसंख्या वाला क्षेत्र है, लोगों की आवश्यकताएं अधिक है, तो ये पूरा क्षेत्र ऐसा होता है जहां पर कि गहन कृषि जो है वो की जाती है। अब इसके बाद भी, इसके बाद एक और विशेषता हम देखें कि कणों का आकार जो है ये नदियों के जो निचले हिस्से होते हैं, आ, मतलब हम कहें कि मुहाना वाला हिस्सा जहाँ पर नदियाँ जो हैं वो समुद्र से मिलती हैं, उस मुहाने वाले हिस्से से जैसे जैसे हम आगे या दूर जाते जाते हैं तो हम देखेंगे कि इस जलोढ़ मृदा में मृदा का आकार या मृदा के जो कण हैं वो क्रमशः बड़े होते जाते हैं। अब हम मृदा के दूसरे प्रकार काली मृदा या काली मिट्टी पर चर्चा करते हैं। बच्चों, ये मिट्टी जो होती है इसकी विशेषता है कि जब गीली होती है तो गीली होने पर ये आ, फूल जाती है और जैसे ही आ, ये सूखती है तो इसमें बड़ी-बड़ी जो है वो दरारें पड़ जाती हैं और ऐसा लगता है जैसे मानो इस भूमि पर या इस मृदा पर जो है वो जुताई की गई हो। अब आ, इस मिट्टी को हम देखें एक और नाम से पुकारा जाता है, ये टर्म्स भी आपको याद रखना है क्योंकि ये शॉर्ट आंसर में आपका या एक नंबर के उत्तर में आपसे पूछा जा सकता है कि आ, काली मिट्टी का और दूसरा नाम क्या है, तो ये आपको पता होना चाहिए कि काली मृदा को या काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी या रेगुर मृदा के नाम से भी जानते हैं। और इसके साथ ही आ, ये काली मृदा जो है वो कपास की फसल के लिए बहुत सर्वोत्तम होती है, बहुत उपयुक्त होती है। कपास की फसल इसमें बहुत अच्छे से होती है, उत्पादन बहुत अधिक होता है, इसलिए इसे कपास मृदा के नाम से भी जानते हैं।
अब हम देखें कि इसका निर्माण कैसे हुआ है। तो हम मुख्य रूप से बात करें तो हमारे भारत में दक्कन के पठारी वाले हिस्से में, दक्कन के पठार में ये मृदा प्रमुखता से मिलती है और काली मृदा का निर्माण हमको मालूम ही होगा कि लावा के विखंडन से या लावा से जो है इस मृदा का निर्माण होता है। तो जो भी लावा वाले क्षेत्र होते हैं, लावा के फैलाव वाले क्षेत्र होते हैं, वहाँ पर काली मृदा का या काली मिट्टी का विस्तार देखने को मिलता है। तो हम देखेंगे कि हमारे दक्कन के पठार में लावा के अपक्षय से या विखंडन से इस मृदा का निर्माण हुआ है और पूरे देश के लगभग पाँच लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में इसका विस्तार है। इसके साथ ही साथ हम देखें कि ये किस-किस राज्यों में फैला हुआ है देश, देश के, तो महाराष्ट्र है, पश्चिमी मध्य प्रदेश का पश्चिमी हिस्सा हो गया, गुजरात है, आंध्र प्रदेश, कर्नाटक, राजस्थान, तमिलनाडु और उत्तर प्रदेश के कुछ जिलों में काली मिट्टी जो है वो विस्तृत देखने को मिलती है। अब इसमें किन तत्वों की प्रधानता होती है काली मृदा में, तो हम देखते हैं लोहा, चूना, कैल्शियम, इसके साथ ही साथ पोटाश, एल्यूमिनियम और मैग्नीशियम जो है वो बहुत अधिक प्रचुर मात्रा में काली मृदा में उपस्थित होती है। अब कमी किसकी होती है, तो नाइट्रोजन, फास्फोरस और जो जैव पदार्थ हैं या ह्यूमस की मात्रा भी इसमें बहुत कम देखने को मिलती है। अब ये सोचने वाली बात है कि ह्यूमस की मात्रा क्यों कम मिलती है। अभी थोड़ी देर पहले हमने बात की ना कि इस मृदा का जो निर्माण है वो लावा के विखंडन से या अपक्षय से हुआ है। तो लावा कैसे बनता है? जो मैग्मा है, मतलब ज्वालामुखी जहाँ पर भी उद्गार होता है, ज्वालामुखी के विस्फोट से, पृथ्वी के भूगर्भ से मैग्मा का जो विस्तार है या प्रवाह धरातल पर होता है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, लावा कहते हैं। तो भाई मैग्मा का टेम्परेचर कितना है, बहुत ज़्यादा गर्म है ना, तो कोई भी चीज़ जो है वो गर्म पदार्थ में क्या होगी, मतलब टेम्परेचर बहुत ज़्यादा बढ़ा देंगे तो वो ख़त्म हो जाएगी, उसमें उसका कोई भी अवशेष नहीं बचेगा। इसीलिए आ, हम देखेंगे कि काली मृदा का निर्माण जो है वो लावा के विखंडन से होता है और इसी कारण हमें इसमें ह्यूमस की मात्रा बहुत कम देखने को मिलती है या नहीं के बराबर मिलती है, कोई भी जैव पदार्थ की उपस्थिति इसमें नहीं मिलती। अब हम इसके बाद देखते हैं लाल और पीली मिट्टी या लाल और पीली मृदा। ये जलोढ़ मृदा के बाद देश का जो है दूसरा प्रमुख मृदा समूह है। और बच्चों, आपको पता होना चाहिए कि हमारे छत्तीसगढ़ में भी हम देखेंगे तो छत्तीसगढ़ का सबसे बड़ा या वृहद मृदा समूह जो हम बात करें तो ये लाल पीली मृदा ही है। हमारे छत्तीसगढ़ के भी सर्वाधिक हिस्से में लाल पीली मिट्टी का ही विस्तार देखने को मिलता है। लगभग पूरे भारत के छः लाख वर्ग किलोमीटर क्षेत्रफल में जो है वो लाल पीली मिट्टी का विकास है, विकास जो है वो हुआ है। अब हम देखेंगे कि इस आ, मिट्टी का विकास किस हिस्से में हुआ है। तो दक्कन के पठार का जो पूर्वी और इसका दक्षिणी हिस्सा है या दक्षिणी भाग है, वहाँ पर इस मिट्टी का प्रमुख रूप से विस्तार हुआ है। इस मिट्टी का जो लाल रंग है वो इसमें लौह ऑक्साइड की उपस्थित मात्रा के कारण देखने को मिलता है। अब इसमें कौन-कौन से जो है तत्व उनकी प्रमुखता देखने को मिलेगी, तो एल्यूमिनियम और चूना, हाँ, इनकी अधिकता मिलती है इन मिट्टियों में। और सामान्य रूप से हम देखें तो फास्फोरस है, नाइट्रोजन है और ह्यूमस की कमी पाई जाती है लाल पीली मृदा में। अब किन-किन क्षेत्रों में इसका विस्तार है, तो सर्वाधिक जो है वो तमिलनाडु में है, इसके बाद कर्नाटक है, दक्षिणी महाराष्ट्र का हिस्सा हो गया हमारा छत्तीसगढ़, हाँ, इसके बाद आंध्र प्रदेश, ओडिशा और छोटा नागपुर पठार के अंतर्गत झारखंड में जो है वो लाल पीली मिट्टी का प्रमुख रूप से विस्तार देखने को मिलता है। हम ये देखेंगे कि इसके ऊपरी भाग में जो है वो बाजरे की कृषि की जाती है, जो भी जिन ऊपरी वाले जो हिस्से मिलते हैं जहाँ लाल पीली मिट्टी पाई जाती है, और जो निचली घाटी वाले जो क्षेत्र होते हैं या जो मैदानी भूभाग होते हैं जहाँ पर इनकी परत जो है वो बहुत मोटी होती है, तो सिंचाई के द्वारा जो है यहाँ पर सिंचाई की व्यवस्था करके, सिंचाई का उपयोग करके इस मिट्टी वाले हिस्से में कपास हो गया, गेहूं है, दाल, तंबाकू या मूंगफली, इस प्रकार की फसलें जो हैं वो उगा ली जाती हैं। और इसके विपरीत हम देखें कि जो मोटे कण वाले क्षेत्र हैं या ऐसे भूभाग जहां पर इस लाल पीली मृदा के जो कण है वो बहुत मोटे-मोटे मिलते हैं या उच्च भूमि वाले क्षेत्र होते हैं, वहां पर ये मिट्टी बहुत अनुर्वर होती है या अनुपजाऊ होती है। इसके बाद हम बात करते हैं लेटेराइट मृदा। लेटिन, लेटेराइट मृदा जो है, हाँ, वो एक ऐसी मिट्टी होती है जहाँ बहुत अधिक बारिश के कारण, तीव्र वर्षा के कारण इसमें से जो चूना और सिलिका की मात्रा होती है वो निक्षालित हो जाती है। तो निक्षालित होने के कारण या निक्षालन की प्रक्रिया के कारण ही हम कहें कि लेटेराइट मृदा का निर्माण होता है। तो ये एक ऐसे जलवायु वाले क्षेत्र में हमको मिलेंगी जहाँ पर तापमान भी उच्च होता है और उच्च तापमान के बाद क्रमशः क्रमिक रूप से हम कहें कि आर्द्र और शुष्क ऋतु वाले जो क्षेत्र होते हैं वहाँ पर इस प्रकार की मृदा हमको अधिक विकसित रूप में देखने को मिलती है।
ये मृदाएँ जो हैं वो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में जो बहुत अधिक वर्षा होती है, ऐसे पूरे उष्णकटिबंधीय क्षेत्र जहाँ वर्षा की मात्रा बहुत अधिक होती है और अभी हमने कहा अधिक वर्षा के कारण इसमें चूना और सिलिका का जो है वो निक्षालन हो जाता है। तो निक्षालन की प्रक्रिया के परिणाम स्वरूप ही ये लेटेराइट मृदा जो है वो हमको देखने को मिलती है। अब ये हम कहें कि पूरे भारत में कहाँ कहाँ पर ये मृदा जो है वो पाई जाती है। तो केरल में सर्वाधिक हमको देखने को मिलती है लेटेराइट मृदा, और केरल के बाद कर्नाटक है, महाराष्ट्र है, फिर तमिलनाडु, मध्य प्रदेश, ओडिशा और ओडिशा के साथ ही साथ असम के जो पहाड़ी क्षेत्र हैं वहाँ पर ये लेटेराइट मृदा देखने को मिलती है। अब आ, हम ये देखते हैं कि आ, जैसे कपास है, राई है, गन्ना है, चावल है और काजू, ऐसे तो आ, ये मृदा जो है वो अनुपजाऊ होती है, उपजाऊपन इस मृदा में नहीं होता है, लेकिन उर्वरकों का अधिक प्रयोग करके हम ये राई, गन्ना, कपास, चावल जैसी जो फसलें हैं वो इसमें उगाई जा सकती हैं। लेटेराइट मृदा का जो प्रयोग है वो प्रमुख रूप से भवन निर्माण कार्य में किया जाता है या ईंट बनाने के लिए किया जाता है, और इसीलिए हम इस मृदा को भवन निर्माण मृदा के नाम से भी जानते हैं। इसके साथ ही साथ हम देखेंगे कि जो जितनी भी बागाती फसलें हैं वहाँ पर आ, मतलब बागाती फसलों का जो उत्पादन है उसके लिए भी ये मृदा जो है, मिट्टी जो है वो एक आदर्श मिट्टी होती है। और जहाँ पर भी लेटेराइट मृदा के क्षेत्र होते हैं वहाँ पर प्रमुख रूप से बागवानी कृषि या बागाती कृषि की जाती है। हम अप, हम अपने छत्तीसगढ़ में भी देखेंगे तो जशपुर वाले जितने क्षेत्र हैं जहाँ पर लेटेराइट मृदा मिलती है वहाँ पर बागाती कृषि का जो है वो बागाती कृषि प्रमुख रूप से की जाती है। अब जो तमिलनाडु है, आंध्र प्रदेश, केरल, ऐसे जो क्षेत्र हैं जहाँ पर तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश और केरल के क्षेत्रों में जहाँ पर लेटेराइट मृदा मिलती है, यहाँ पर काजू जैसे जो फसलें हैं या काजू जैसी बागवानी कृषि वाली फसलें यहाँ पर भी ली जाती हैं। अब हम बात करते हैं पीट और दलदली मिट्टी। पीट मिट्टियाँ आर्द्र क्षेत्रों में मिलती हैं, ऐसे क्षेत्र जहाँ पर मृदा में बहुत अधिक जो है वो जैव पदार्थों का संचलन होता है, उससे इस मृदा का निर्माण होता है और इसमें हम देखेंगे जैव पदार्थ की मात्रा वो लगभग 40 से 50 प्रतिशत तक पाई जाती है।
ये मिट्टियाँ जो हैं वो वर्षा ऋतु में जब बारिश का मौसम होता है तो पूरी तरह से जल में डूबी रहती हैं और उसके बाद जैसे ही वर्षा ऋतु जाती है तो इसमें चावल जैसी फसल जो है वो ली जाती है। हमको पता है धान की फसल के लिए हमें बहुत अधिक मात्रा में जल की आवश्यकता होती है। ये मृदा जो है वो काली होती है, काले रंग की, और इसके साथ ही साथ भारी और अम्लीय मृदा होती है। ये मृदा मुख्य रूप से केरल और तमिलनाडु के कुछ क्षेत्रों में पाई जाती है। अब दलदली मृदा, दलदली मृदा हमको पता है कि डेल्टाई क्षेत्र या बहुत ही नदी घाटियों के एकदम निचले क्षेत्र जो हैं वो वहाँ पर हमको दलदली मृदा का विस्तार देखने को मिलेगा। तो ऐसे कौन से क्षेत्र हैं? तो ओडिशा, पश्चिम बंगाल, तमिलनाडु, इनके जो तटीय क्षेत्र हैं और इसके साथ ही साथ उत्तरी बिहार का जो मध्यवर्ती भाग है और उत्तराखंड के अल्मोड़ा जनपद में भी ये दलदली मृदा जो है वो पाई जाती है। ये मृदा भी इसकी विशेषता है कि ये अम्लीय मृदा है और इसमें 40 से 40 से 50 प्रतिशत तक जैव पदार्थ मिलता है। इसमें फेरस आयरन होने के कारण हम देखेंगे कि इसका रंग नीला होता है और इसमें सर्वाधिक जो है धान का उत्पादन किया जाता है। जो तटीय क्षेत्र होते हैं, इन तटीय तटीय क्षेत्रों में भी इस मृदा में हमें मैंग्रोव वनस्पति तो आपने नाम सुना ही होगा। चाहे हम गंगा के डेल्टाई क्षेत्र की बात करें, सुंदरवन डेल्टा को, गंगा के सुंदरवन के डेल्टा को क्या कहते हैं, गंगा ब्रह्मपुत्र का जो डेल्टाई क्षेत्र है सुंदरवन का डेल्टा कहलाता है और यहाँ पर प्रमुख रूप से मैंग्रोव वनस्पतियाँ मिलती हैं। तो ये मैंग्रोव वनस्पतियाँ ही जो हैं वो इन दलदली क्षेत्रों में या दलदली मिट्टी वाले क्षेत्र में पाई जाती हैं।